पतना में नेशनल टेस्टिंग एजनसी दुवारा आयूजित हुई UGC नेट परिक्षा के पेपर लीक मामले में एक बड़ा खुलासा सामने आ गया है आरोपी अनुराग यादव ने पुलिस के सामने दर्ज किये गए बयान में सपस्ट किया है कि उन्हें परिक्षा के प्रशन पत्र और उत्तर पुस्ति का एक दिन पहले ही मिल गए थे जो परिक्षा में आये और उन्हें 100% सवाल परिक्षा में पूछे गए थे इस मामले में आरोपी यादव के बयान के बाद छात्रों और उनके परिवारों की ओसे एंटिये पर कई सवाल उठाये गए हैं और छात्रों की ओसे CBI जांच की मांग की गई है इस घटना के बाद बिहार और गुजरात से भी पेपर लिग की खबरे सामने आई हैं जिससे एंटिये की विश्वशनियता पर सवाल उठ रहे हैं पटना पुलिस ने इस मामले में कारवाई करते वे कई लोगों को गिरफतार किया है और अधिकारियों ने बताया है कि इस मामले में और भी गहराई से जाच की जा रही है इस समाचार को लेकर अभी तक एंटिये ने कोई अधिकारिक बयान नहीं जारी किया है लेकिन छात्रों और उनके परिवारों का गुस्सा अभी विशांत नहीं हुआ है आगे भी इस मामले में नए खुलासे हो सकते हैं